तो चलिए आज bread से सैंडविच नहीं, cake बनाते हैं। जी हाँ, ये cake सिंपल bread से बना है। No baking, no cooking, in fact आपको गैस ऑन करने की भी ज़रूरत नहीं है। सिंपल नॉर्मल bread होती है जो वाइट bread या सैंडविच bread जो भी आप कहते हैं, उसके साथ ये बना है। सिंपल सी तीन चीज़ें हैं और पंद्रह मिनट में ये cake बन के तैयार हो जाएगा। और देख करके आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है, कोई भी नहीं कह सकता इसे कि ये bread से बना है। और जिस तरह से नाइफ़ आप देख सकते हैं नीचे स्मूथली जा रही है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये cake कितना सॉफ्ट है। ये आफ्टर कटिंग भी आप देख सकते हैं अंदर से बिल्कुल जैसे बेकरी वाला cake होता है ना, वैसे ही लेयर्स इसकी बन के आई हैं ये। तो स्क्वायर bread के साथ में ये हार्ट शेप का cake कैसे बनाना है, बनाना बहुत आसान है। बस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा, कोई भी स्टेप ना मिस मत कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा वीडियो को, अदरवाइज़ जो है स्टेप मिस हो जाएगा, फिर परफेक्ट रिजल्ट नहीं आ पाता है। इसलिए रेसिपी को पूरा ध्यान से ज़रूर देखें। So hi everyone, welcome back. मैं हूँ आरती और आज हम बनाने वाले हैं bread के साथ ये हार्ट शेप का cake. तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आठ स्लाइसेस ली हैं bread की, जिसे मैंने चार चार पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। इसे हमने चार चार को एक साथ ही कट करना है। छोटी छोटी बातें हैं, मैंने पहले भी कहा, इन सब का अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो जो इसकी शेप है वो बहुत ही अच्छी आएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो चार चार को हमने इक्वली कट करना है। अगर आप एक एक करके कट करेंगे ना तो bread के साइज साइज जो है ना वो डिफरेंट हो जाते हैं। इसलिए चार bread को एक साथ कट करें और दूसरी चार bread को एक साथ कट करें। और जो साइड की जो स्लाइसेज है ना, इसे भी हम वेस्ट नहीं करेंगे। इसके साथ मैंने बहुत ही बढ़िया एक Pizza बनाया था, Cup Pizza, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। अगर वो भी अगर आप रेसिपी देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। अब bread को साइड में रख लेते हैं। तो cake बना रहे हैं, व्हिपिंग क्रीम तो हमें चाहिए ही, बहुत ईजिली मिल जाती है।
ये मार्केट में बहुत
अगर मार्केट में नहीं मिल रही है आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं। मैंने बिग बास्केट से ली थी, इस बार मैं डिलेक्टा की यूज़ कर रही हूँ, इससे भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया था। अदरवाइज़ अमूल की तो बहुत ईजिली मिल जाती है, उससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। लेकिन विप करते हुए कुछ चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखें ताकि आपकी जो व्हिपिंग क्रीम है अच्छे से विप्ड हो। गर्मियों में क्या होता है, ये अच्छे से विप नहीं हो पाती है, तो आपको दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे पहले आपकी जो क्रीम है ना, ये रूम टेम्परेचर में ना हो। जब तक आपको विप करना है ना उस तब तक आप इसको फ्रिज में ही रखें, नॉर्मल मत निकाल के रखिएगा, इसे हमने चिल्ड ही विप करना है। और दूसरी बात, हो सके तो इसको स्टील के बर्तन में यूज़ करें आप निकाल करके, क्योंकि नॉर्मली हम फ्रीज़र में रखते हैं ज़्यादा क्वान्टिटी में, जितनी आपको चाहिए उसे निकाल करके आप फ्रिज में रख दीजिए। जिस बर्तन में आपको विप करनी है ना उसी में निकाल करके रख दीजिए मेल्ट होने के लिए। इसको नीचे फ्रिज में और रूम टेम्परेचर पे नहीं, फ्रिज में रख दीजिए। उससे आपका बर्तन भी ठंडा हो जाएगा और क्रीम भी ठंडी रहेगी। अगर आप कांच के बोल में बना रहे हैं या जिस भी बर्तन में आप बना रहे हैं उसको खाली को भी फ्रिज में रख सकते हैं ताकि वो चिल्ड हो जाए। जितना इसको टेम्परेचर ठंडा मिलेगा ना उतनी ज़्यादा ही अच्छी विप होगी।
अदरवाइज़ आप एक काम और कर सकते हैं, एक बड़ा बर्तन लेकर के उसमें ढेर सारी आइस डाल दीजिए, वो इसके नीचे रख दीजिए ताकि इसका ठंडा टेम्परेचर जो है मेंटेन हो जाए।
अगर ये सब चीज़ें
चीज़ें फॉलो करेंगे ना तो आपकी क्रीम जो है बहुत अच्छे विप होगी। अभी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये स्टिफ पीक्स इसके आ गए हैं। उसके बाद फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे वेनीला एसेंस डाल रही हूँ। अगर आप कोई और फ्लेवर का बना रहे हैं तो वो उस हिसाब से आप फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमारी जो ये क्रीम है बिल्कुल फीकी होती है तो हम इसमें मीठा यूज़ करेंगे। उसके लिए मार्केट में पाउडर शुगर मिल जाती है, बट मैं नॉर्मली घर पे ही नॉर्मल जो चीनी होती है ना उसी से पाउडर बनाती हूँ। उसे पाउडर बनाने के बाद आप छान लीजिए, नॉर्मल आपकी पाउडर शुगर बन के तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने चीनी भी इसमें ऐड कर दी है, यानी कि चीनी का पाउडर ऐड करके इसे फिर से हम विस्क कर लेंगे ताकि इक्वली जो इसका फ्लेवर और चीनी जो है वो सारे में इक्वली हो जाए। तो मैं तो यहाँ इसे बिल्कुल प्लेन वाइट कलर में बना रही हूँ, लेकिन अगर आप इसे कोई और कलर देना चाहते हैं तो यहाँ पे इस स्टेज पे आप क्रीम में कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो क्रीम तैयार हो गई है, इसे हम पाइपिंग बैग में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पाइपिंग बैग नहीं है तो नॉर्मल आप कोई भी दूध की थैली भी अच्छे से वॉश करके उसे भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे सॉफ्ट करने के लिए bread को दूध लिया है, नॉर्मल ठंडा दूध है और इसमें भी हम पाउडर शुगर ऐड कर देंगे दो चम्मच, और साथ ही में फ्लेवरिंग के लिए यहाँ पे वनीला एसेंस ऐड कर देंगे। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारी जो bread है ना वो बिल्कुल फीकी है और थोड़ी सी ये इसमें सॉफ्टनेस नहीं होती है। तो इसे सॉफ्ट करने के लिए, एकदम cake वाला टेक्सचर देने के लिए इसे हमें मॉइस्ट करना ज़रूरी है। तो इस तरह से ये मीठे वाले दूध के साथ हम मॉइस्ट करेंगे और उसके बाद एक एक लेयर इस पर व्हिपिंग क्रीम की हम लगाते रहेंगे। ये cake ना बहुत इजीली बन जाता है, तो कोई भी स्पेशल ओकेजन हो तो आप cake बनाना चाहते हो तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस नॉर्मल bread तो हमें मार्केट से मिल ही जाती है, आपको व्हिपिंग क्रीम ख़रीदने की ज़रूरत है और उसे आप, अगर आपके पास विस्क मशीन नहीं है तो आप नॉर्मल विस्कर जो घर पे होता है ना उससे भी आप विस्क कर सकते हैं। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, थोड़ी सी हाथ की। आप इस सेम रेसिपी के साथ में पेस्ट्री भी बना सकते हैं अपनी मनपसंद शेप में। तो जब तक हमारी bread कोट हो रही है तब तक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा और भी मैं कोशिश करती हूँ हेल्दी रेसिपीज़ बनाने की, अगर वो भी आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे देख सकते हैं।
तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।
और इस तरह की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। तो बस हमारी दोनों ब्रेड्स की जो लेयर्स तैयार हो गई हैं। अब हम एक bread को एज इट इज़ रखेंगे और दूसरी bread को इस तरह से ट्रायंगुलर शेप में कट कर लेंगे क्योंकि हमें इसे हार्ट शेप में बनाना है। अगर आपको इसको स्क्वायर शेप में बनाना है तो फिर तो सिंपल है, लेकिन हार्ट शेप में बनाने के लिए इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। अंदर से आप देख सकते हैं एकदम से हमारी फ़िलहाल पेस्ट्री बन के तो, बट हार्ट शेप बनाने के लिए इस तरह से स्क्वायर वाले को हम सेंटर में रखेंगे और ट्रायंगुलर को इस तरह से हम प्लेस कर देंगे ताकि हम इसे हार्ट शेप में कट कर सकें। तो इस तरह से रखने के बाद जो एक्स्ट्रा इसकी स्लाइस आ रही है वो हम कट कर देंगे और इसे बिल्कुल थोड़ा सा हार्ट की जैसे राउंड शेप दे लेंगे।
और इसमें खूब सारी क्रीम है और हमने इसे अच्छे से मॉइस्ट भी किया है दूध के साथ तो ये चिपक जाता है बहुत अच्छे से। आप इस तरह से ऊपर से इसको फ्लैट करेंगे ना तो ये बिल्कुल साथ में जॉइन हो जाता है। बिल्कुल हमने परफेक्ट इसे हार्ट की शेप देनी है, जो भी एक्स्ट्रा आपको लग रहा है वो इसे कट कर दीजिए। और पर चांस अगर आपको हार्ट की शेप में बनाने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप नॉर्मल एक पेपर पर हार्ट ड्रॉ कर लीजिए, उसको इसके ऊपर रख दीजिए। आप उसकी हेल्प से एज अ उसे स्टेंसिल यूज़ कर सकते हैं और उसकी हेल्प से आप इसे बिल्कुल हार्ट शेप में कट कर सकते हैं। इनफैक्ट हार्ट ही नहीं, आप इसके साथ कोई और शेप्स बनाना चाहते हैं तो वो भी आप इसे बना सकते हैं। तो ऊपर से थोड़ा सा और इसके कॉर्नर से कट कर देंगे ताकि बिल्कुल ऊपर से हार्ट की तरह बन जाए और इसे अच्छे से हम इसे ज्वाइन कर देंगे। तो अभी हमारा हार्ट बन के तो बिल्कुल तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसको बाहर से हम कोटिंग करते हैं व्हिप क्रीम के साथ में। उसके लिए इसको अच्छे से आप पाइपिंग बैग से भी इस पे ऊपर स्प्रेड कर सकते हैं, इजीली हो जाती है। अदरवाइज इसे स्पून से भी आप अच्छे से डाल करके ऊपर से आप स्पैचुला की हेल्प से या नाइफ़ की हेल्प से इसे प्लेन कर सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह का स्क्रैपर नहीं है इसको फ्लैट करने के लिए, आप नॉर्मल स्केल भी यूज़ कर सकते हैं। जो स्केल हम अपनी स्टेशनरी में यूज़ करते हैं ना, उसके साथ में आप इसे बिल्कुल फ्लैट कर सकते हैं, बहुत ईजीली हो जाता है। अब हमारा cake रेडी हो गया है, जैसे नॉर्मल बेसिक cake होता है। अब इसके ऊपर जो है आइसिंग आप अपनी मर्ज़ी से जैसे करना चाहें वैसे कर सकते हैं, बट मेरे पास ये इस तरह से नोज़ल है तो मैं इसको थोड़ा सा रिबन जैसा इसमें डिज़ाइन बनाऊंगी। आप चाहे तो प्लेन भी रख सकते हैं, नॉर्मल ऊपर से आप फ्लावर्स के साथ, रोजेज़ के साथ इसे आइसिंग कर सकते हैं, डेकोरेट कर सकते हैं, जैसे भी आपको पसंद है। मुझे प्लेन cake तो मैंने यहाँ पे इस पर रिबन जैसा डिज़ाइन बना करके ऊपर से मेरे पास ये थोड़े से वाइट पर्ल्स थे, मैंने वाइट पर्ल्स इसमें ऐड किए हैं। बहुत सिंपल सा cake है, बट बहुत ही अच्छा बनके और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो नेक्स्ट टाइम घर पे कोई भी ओकेजन हो, बर्थडे हो या फिर एनिवर्सरी हो या वैलेंटाइंस डे, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और तो मिलते हैं कल एक और नए वीडियो के साथ में। Till then bye and take care.